Python developer Boolean search string part four. दोस्तों, इस वीडियो में आज फिर से हम एक नई Python developer की Boolean search string बनाना सीखेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको ब्रैकेट लगाना है। ब्रैकेट में आपको कोटेशन मार्क लिखकर Python developer लिखना है, जो कि Python developer का जॉब टाइटल होता है। इस जॉब टाइटल को लिखने के बाद फिर आपको कोटेशन मार्क लगाना है और एक स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको Boolean search string operator और का यूज़ करना है और फिर आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको पाइथन लिखना है। पाइथन लिखने के बाद आपको ब्रैकेट क्लोज कर देना है और फिर से एक बार आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको डी जेंगो लिखना है। डी जेंगो एक पाइथन का फ्रेमवर्क होता है। डी जेंगो लिखने के बाद फिर से आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद फिर आपको Boolean search string operator and का यूज़ करना है। दोस्तों एंड का यूज़ करने के बाद फिर से आपको स्पेस देना है और फ्लास्क लिखना है। फ्लास्क भी एक पाइथन का फ्रेमवर्क होता है। सो फ्लास्क लिखने के बाद फिर से आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद फिर से आपको Boolean search string operator and का यूज़ करना है और फिर से आपको एक स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद फिर आपको पिरामिड लिखना है। पिरामिड भी पाइथन का एक फ्रेमवर्क होता है। पिरामिड लिखने के बाद फिर आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको Boolean search string operator and का यूज़ करना है और दोस्तों इसके बाद फिर से
आपको बॉटल लिखना है। बॉटल भी पाइथन का एक।
पाइथन का ही एक फ्रेमवर्क होता है। आशा दोस्तों ये भी काफ़ी एक इम्पोर्टेंट Search String है। इस Search String को भी आप नोट कर सकते हैं और जब भी आप किसी Python developer की पोजीशन पे काम करें आप इस सर्च Search String का यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी अच्छी क्वालिटी के पाइथन डेवलपर्स के रेज्यूमेस को आप सोर्स कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो please subscribe my channel, like and comment. दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही है। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।